नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Abhi's vlogg के एक और नए वीडियो में। भाई आज हम लोग बात करने वाले हैं दो चीज़ों के बारे में। पहली चीज़ तो होगी टाटा पंच के बारे में और दूसरी चीज़ होगी सभी कार्स के बारे में। अगर आप कोई भी कार रखते हो तो भाई आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसको देखना, उसके बाद आपको ज़िंदगी में कभी भी सर्विस सेंटर पर जाते वक्त किसी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हो और इस वीडियो में बताई गई सारी बातों को फॉलो करते हो तो आपको कभी भी धोखे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, धोखा आपको नहीं खाना पड़ेगा। सबसे पहले बात करते हैं भाई इस गाड़ी के बारे में, टाटा पंच के बारे में। इसके कुछ फीचर है जो मुझे अभी पता चले हैं एक दो दिन के अंदर अंदर। भाई कल या परसों ही मेरे एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया था, उन्होंने मुझे ये बताया था कि भाई जब मैं गाड़ी को लेकर जाता हूँ स्पीड के अंदर तो इसके म्यूजिक सिस्टम का जो वॉल्यूम है ना वो ऑटोमेटिक अप होने लगता है भाई। मतलब दिखाता तो नहीं है अंदर, परंतु ऐसा फील होता है कि भाई ऑटोमेटिक अप हो रहा है, बढ़ रहा है वॉल्यूम। तो मुझे इस बात पर थोड़ा सा यकीन कम था, परंतु भाई आज जब मैं इस गाड़ी को लेके गया, अभी दो तीन घंटे पहले मैं इसको लेके गया हूँ लगभग बीस पच्चीस किलोमीटर, और मैंने म्यूज़िक सिस्टम को तेज कर सिर्फ उस कमेंट का जवाब देने के लिए मैंने सोचा मैं दे दूँ कि भाई ऐसा कुछ भी नहीं होता है, परंतु सच में भाई जैसे जैसे मैं इसको तेज भगा रहा था ना, वैसे वैसे इसका वॉल्यूम बढ़ता जा रहा था। इसके स्पीकर की जो आवाज़ है ना वो मुझे ज़्यादा महसूस होने लग रही थी। अब ये मेरा वहम है या वो कुछ नहीं, मैं नहीं जानता, पर सच में मुझे ज़्यादा महसूस हो रही थी। और जैसे जैसे मैं स्पीड को कम कर रहा था वैसे वैसे इसकी जो आवाज़ है वो धीमी होती जा रही थी। हालांकि स्टीरियो सिस्टम के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं बता रहा कि भाई वॉल्यूम अप होता जा रहा है, जैसा इसमें वो लाइनिंग चलती है ना जब हम वॉल्यूम अप का बटन दबाते हैं, वैसा कुछ भी नहीं हो रहा था। फिर भी फील हो रहा था कि भाई हाँ बढ़ रहा है, साफ साफ फील हो रहा था कि वॉल्यूम बढ़ रहा है, और जब मैं स्पीड घटा रहा था तो घट रहा है। ये हुआ भाई पहला फीचर। अब हम बात करेंगे दूसरे फीचर के बारे में, उसको मैं बताऊंगा आपको फीचर को दिखाकर कि क्या होता है। इसके बाद बात करेंगे भाई सर्विस सेंटर के बारे में कि जब हम अपनी गाड़ी को सर्विस सेंटर पर लेकर जाते हैं तो क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान रखनी पड़ेगी सर्विस सेंटर पर ले जाने से पहले और सर्विस सेंटर से वापस सर्विस होने के बाद लेने से पहले। वो सारी चीज़ें अगर आपने समझ ली और सुन ली अच्छे तरीके से तो भाई ज़िंदगी में मेरा वादा है आपको कभी भी अपनी कार से धोखा नहीं खाना पड़ेगा, सर्विस सेंटर से धोखा नहीं खाना पड़ेगा। आपकी कार में कोई घाटा नहीं होगा, आपकी कार को बड़ी देखभाल कर कर सर्विस सेंटर पर ठीक किया जाएगा, सब कुछ सही रहेगा आपके साथ अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया तो। अगर आपने चीज़ें मिस कर दी तो भाई वही हमेशा होता आया है और होता रहेगा, कुछ न कुछ कमियां रह जाती है हर सर्विस पर। मैं नहीं कहता कि हर सर्विस सेंटर परफेक्ट होता है, कुछ न कुछ कमियां रह जाती है, परंतु अगर आप ये वीडियो पूरा देख लोगे तो आपको वो उन सारी कमियों का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले इस फीचर के बारे में जिसके बारे में मैं अभी बात कर रहा था।
भाई दूसरा फीचर जो पता चला ना है वो है इस लाइट के बारे में। देखिए इसको मान लो हम गेट खोलते हैं कभी, और ये मैंने मान लो, देखिए आप, मैं आपको बता देता हूँ, ये मैंने गेट खोला तो ये लाइट स्टार्ट हो जाएगी। अब आप सोचोगे कि मान लो किसी ने इसको गेट को ऐसे ही अटका दिया और ये लाइट जो है स्टार्ट ही रहेगी और हमारे जो बैटरी है वो कार की वो डाउन भी हो सकती है कभी, क्योंकि गेट खुला है और लाइट स्टार्ट रहेगी पूरी रात। मान लो रात भर ये लाइट स्टार्ट रही तो भाई बैटरी डाउन हो जाती है गाड़ी में। परंतु भाई टाटा पंच में ऐसा नहीं है। टाटा पंच में क्या है कि अगर इस गेट को आप खुला रख के चले गए और 10 मिनट बाद भाई ये ये जो लाइट है ना ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी। ये इस गाड़ी में सिस्टम दे के रखा है। और दूसरी चीज़ है भाई कि अगर मान लो आप गाड़ी में बैठे हो और आप आए हो और किसी वजह से आपका कोई भी सिस्टम गाड़ी में भाई ऑन रह गया और आप गेट खोलने लगे, तो आपका जो वार्निंग सिस्टम है वो आपको बता देगा कि आपके जो गाड़ी के अंदर है भाई ये चीज़ रह गई है। जैसे मैंने अभी लाइट मैंने ऑन की है गाड़ी की, ठीक है, तो अब मैं जैसे ही खोलूँगा ना गेट को तो अब यह हॉर्न देने लग जाएगा कि भाई आपकी जो लाइट है वो चालू रह गई है, कोई सिस्टम खुला रह गया है। ये देखिए भाई, तो ये कुछ चीज़ें भाई ये हर गाड़ी में होती है मैं मानता हूँ, परंतु इसमें भाई बहुत अच्छी तरीके से इसको दे के रखा है। ये कई गाड़ियों में हमें पता भी नहीं चलता कि हॉर्न किस चीज़ का आ रहा है, परंतु इसमें हमें अलग अलग हॉर्न दे के रखे हैं। जैसे लाइट का किया तो टिंग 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 अलग अलग प्रकार की जो ध्वनि आ रही है। हैंड ब्रेक को दिया हुआ है और हमने गाड़ी की रेस एक्सीलरेशन उसको करना शुरू कर दिया है गाड़ी को, तो वो भी भाई अलग तरीके से बताएगा। इसमें यहाँ पर एक निशान बना हुआ आएगा कि भाई हैंड ब्रेक आपका दे के रखा है। तो ये कुछ फीचर जो है ना वो मुझे अभी पता चले हैं इस गाड़ी के अंदर। अब भाई बात करते हैं कि सर्विस सेंटर पर हम अपनी गाड़ी को, मैं अपनी गाड़ी को एक बार सर्विस मैं करवा चुका हूँ, क्योंकि मेरी जो पंद्रह सौ पर जो सर्विस हुई थी मेरी पहली, वो सर्विस मेरी हो चुकी है। और मैंने गाड़ी जब दी थी, हालांकि मेरी भाई पहचान है उन लोगों से और बहुत अच्छे मित्र है, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ बोल नहीं पाया उनको। बाकी उन्होंने मेरी गाड़ी इतनी बेकार धोकर दी ना भाई, जिसकी हद नहीं है। पूरा पीछे से पूरा गंदा होके रखा था। हालांकि वो मेरे मित्र हैं और बहुत अच्छी जान पहचान होगी, इसलिए हमारे बीच में ये सब चलता रहता है। हम कोई ऐसी बात का मतलब माइंड नहीं लेते इन चीज़ों का। और अगर उन्होंने मेरी गाड़ी एक बार ख़राब दे भी दी तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, दूसरी बार वो मेरे को एकदम चकाचक धुला के दे देंगे, वो खुद भी अपने पैसों से धुलवा के दे देंगे, वो ऐसे व्यक्ति है भाई, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। परंतु भाई आप लोगों के लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि सर्विस सेंटर से वापस गाड़ी को लेने के बाद आप अच्छी तरीके से गाड़ी को चेक करें। जैसे सबसे पहली चीज़ तो जब भी आप सर्विस सेंटर पर लेके जाओ ना गाड़ी को, तो आप गाड़ी के चारों तरफ से फोटोग्राफ्स ले लो भाई, हर जगह के, आगे से ले लो फोटो, पीछे से ले लो और दोनों साइड से फोटोज़ ले लो, मतलब क्लियर फोटोज़ आना चाहिए। ORVM जो है ना दोनों तरफ के, इनके फोटोज़ अलग ले लो आप, पूरा डैशबोर्ड का फोटो अलग ले लो, स्टीयरिंग व्हील जो है उसका आप फोटो अलग ले लो, पीछे वाली डिक्की खोल के पहले तो सारा सामान निकाल दो अंदर से भाई। हालांकि कोई नहीं लेता है भाई, कोई छेड़ता नहीं है आपके सामान को, परंतु आपका जो स्पेयर व्हील है ना वो, और आपके जो टूल्स हैं जो पीछे पड़े हुए रहते हैं डिक्की में, और आपका जो ये पंचर वाला किट है टाटा के जो गाड़ियों के साथ में आता है वो भी आप निकाल के बाहर रख दीजिए। ये सारे टूल्स आपको निकाल कर बाहर रख देने हैं, घर में रख देना है। उसके बाद ही आपको गाड़ी को सर्विस सेंटर पर लेके जाना है। सबसे पहले तो आपको पूरी गाड़ी के फ़ोटोज़ ले लेने हैं अंदर से और बाहर से। सारे फ़ोटोज़ लेने के बाद जब भी आप गाड़ी को लेके जाओगे ना भाई, तो ये बात उनके दिमाग में पहले से डाल देनी है कि भाई आपने गाड़ी के फ़ोटोज़ लेके रखे हैं। उसका भी कारण बता, आप कहोगे कि भाई फ़ोटोज़ का कहना कहाँ ज़रूरी है? कहना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि फिर वो आपकी गाड़ी को बड़े ध्यान से धोएंगे भाई, और बड़े ध्यान से इसकी सर्विसिंग करेंगे कि भाई हल्का फुल्का स्क्रैच भी नहीं लगना चाहिए, इसके मालिक ने फ़ोटोज़ लेके रखी हैं। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि फ़ोटोज़ लेने के बाद उनको बता दें कि भाई ये मेरे गाड़ी के फ़ोटोज़ हैं और ये मेरी गाड़ी की स्थिति है, कहीं पर भी कोई भी स्क्रैच नहीं है। और सबसे ज़रूरी चीज़ भाई जो मैं बताने जा रहा हूँ आपको, जितने भी कांच है आपकी गाड़ी में, जितने भी मिरर है, आगे वाला मिरर, पीछे वाला मिरर और ये साइड वाले मिरर और ये वाले मिरर, यानी मतलब ये चार तो विंडो वाले और एक पीछे वाला और एक आगे वाला मिरर भाई ये वाला, इन सब के अच्छी तरीके से फ़ोटोज़ ले लीजिए आप। देखिए कि कहीं कोई कंकर वगैरह, मतलब आप खुद चेक कर लीजिए कि भाई कंकर वगैरह लगा हुआ तो नहीं है। मेरे साथ बलेनो में ऐसा हुआ था कि मैं गाड़ी को लेके गया सर्विस सेंटर पर, मैंने फ़ोटोज़ वगैरह कुछ भी नहीं लिए थे, पहला एक्सपीरियंस था नई गाड़ी का, और भाई उन्होंने गाड़ी दे दी। यहाँ से एक साइड में यहाँ पर कांच के पत्थर या कुछ लगा दिया उन्होंने और यहाँ से टूट गया भाई कांच, एक इतना सा जो छोटा सा टुकड़ा है वो बिखर के निकल गया इस कांच का। अब पता नहीं कैसे हुआ, उन्होंने उस पर स्प्रे मारा ज़ोर से पानी का या कुछ भी हुआ हो, बाकी मेरे भाई नुकसान हो गया। और जब मैंने उन्होंने ये बात कही कि भाई मेरा जो कांच है ना वो पहले टूटा हुआ नहीं था, तो वो माने ही नहीं कि भाई साहब आप ऐसे ही लेके आए थे, जबकि ऐसा नहीं था, मुझे अच्छे तरीके से पता है। उन्होंने या तो तेज़ फव्वारा मारा पानी का, उसकी वजह से कांच में कुछ गड़बड़ हुई, या कोई पत्थर वगैरह उछल के गिरा उनके वहाँ पे। तो आप अपने जितने भी डोर्स कांच हैं उन सब कांच की फ़ोटोज़ ले लें और अच्छी तरीके से चेक करके और दिखा दें उनको कि भाई मेरे कांच पे कहीं पर भी लगा हुआ नहीं है, अगर लगता है तो ये आपकी पूरी जिम्मेदारी रहेगी। सभी चीज़ें चेक करवाएं, सिर्फ गाड़ी की चाबी देकर वहाँ रख कर मत आएँ सर्विस सेंटर पर, आपको बहुत बड़ा घाटा खाना पड़ सकता है इसके लिए। भले कोई भी गाड़ी हो, सिर्फ टाटा की बात नहीं कर रहा हूँ, सभी गाड़ियों के बारे में जब भी आप सर्विसिंग के लिए जाएँ गाड़ी को लेकर, तो भाई ये ये सावधानियाँ आपको बरतनी है। उसके अलावा जब भी सर्विस सेंटर पर भाई लेके जाए ना, आपका जो पेट्रोल है ना सिर्फ एक लीटर ही रहना चाहिए, बाकी सारा पेट्रोल या तो निकाल के बाहर रख दो बोतल के अंदर, और या फिर आपका जो पेट्रोल है ना भाई वो खर्च करके ही लेके जाओ। जब लास्ट पॉइंट रहे ना तभी लेके जाओ, क्योंकि अगर आप भरा हुआ ले गए तो भाई वो ले ना नहीं ले दूसरी पता नहीं, बाकी जो बच्चे साफ करते हैं ना, जो वहाँ पर लगे हुए रहते हैं लड़के, वो लड़के निकाल लेते हैं भाई पेट्रोल, कई बार निकाल लेते हैं। मैं नहीं कहता कि निकालते ही हैं, पर कम से कम 20 से 30% लोग तो ऐसा करते हैं कि अंदर से पेट्रोल निकाल लेते हैं भाई आपकी टंकी में से। आप फुल भरा के लेके गए, अगर लीटर 2 लीटर उन्होंने निकाल लिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला भाई, आपको पता ही नहीं चलेगा कि लीटर निकल गया अंदर से। तो गाड़ी को जब भी लेके जाए भाई, पूरा जो पेट्रोल है ना या डीजल है उसको पूरा समाप्त करने के बाद लास्ट पॉइंट पे आए तभी सर्विस सेंटर पर आप लेके जाए। तो ये कुछ सावधानियाँ थी जो आपको सर्विस पर देने से पहले बरतनी है। अब बात करते हैं कि सर्विस के लेने के बाद जब आप सर्विस के लिए लेने जाते हैं वापस गाड़ी को सर्विस की हुई, तब आपको क्या सावधानियां बरतनी है। तो भाई ये सारी चीज़ें आपको वापस चेक करनी है, एक एक फ़ोटोज़ मिला के कि क्या मेरे कांच में और फ़ोटोज़ में कोई डिफरेंस तो नहीं आ रहा है। वहीं पर चेक करना है, घर पे आने के बाद नहीं, घर पे आने के बाद तो फिर मुकर जाएंगे भाई। वहीं पर चेक करना है कि क्या-क्या तकलीफ़ हो रही है इस गाड़ी में। आपको गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करना है, आपको गाड़ी का पेट्रोल देखना है, आपको गाड़ी का बूट स्पेस देखना है, कहीं कोई खरोच वगैरह तो नहीं लगा दी, आपको गाड़ी के टायर सारे चेक करने हैं। समझ में आ रही है आपको बात? ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सर्विस सेंटर पर जाने से पहले। तो मेरी ये बात हमेशा ध्यान रखना, ये चीज़ें मैंने आपको बता दी है क्लियरली। जब भी आप अपनी गाड़ी को सर्विस में दो, ये सावधानियाँ हमेशा बरतना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में भाई। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना भाई, सब्सक्राइब कर लो। 3 दिन से ना इतने कम सब्सक्राइबर आ रहे हैं भाई। अब आप अगर वीडियोस देख रहे हो ना रेगुलर तो सब्सक्राइब कर ही दो भाई। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए भाई जय श्री राम।